खबर एक बार फिर से राम मंदिर से जुड़ी हुई मुद्दे पर है स्वामी हंस्देवाचार ने मोधी सरकार को चेतावनी देते हुए कहा है ये हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं और आप देख रहे हैं RebellionVoice.com तो आए जानते ये पूरा मामला क्या है संत समाज के सम्मेलन में स्वामी हंस्देवाचारे महराज ने एक बयान दिया है उन्होंने कहा अगर मोधी सरकार राम मंदिर निर्मार पर कोई फैसला नहीं करती है तब तक वे सरकार को अपने खुर्षी से उठने नहीं देंगे क्योंकि उन्हें मोधी सरकार पर ही भरोसा है कि राम मंदिर का निर्मान स्रीफ मोधी सरकार ही कर सकती है तो आए आपको उनका पूरा वीडियो सुनाते हैं कि उन्होंने क्या कहा है भाईया जी ने का यहां दोलन चलेगा और मैं भी कहता हूं दोलन चलेगा संग भी कहता है और संत भी कहता है यहां दोलन चलेगा नहीं रुकेगा यह कारवा फिर क्या करेंगे पत्रकार बंधू कल मैं हरीद्वार में था तो सभी लगभग चैनल के लोग पूछने लेगे आप हरी दवार से दिल्दी जारेश क्या कहेंगे मैंने का दिल्दी के लाल किला में बोलूँगा सुन लेना क्या करेंगे सुनना चाहते हो अगर सरकारी सेशन के अब तो अध्यादेश आ नहीं सकता क्योंकि सेशन प्रारंबेप परसों के अगर इसके बाद सरकार सत्र विराम के बाद अध्यादेश नहीं लाती तो दिल्ली नहीं अब प्रियाद की धर्ति पर 31 जन्वरी और एक फर्वरी को फिर इकठा होंगे योगी जी को धन्यवाद दूंगा मुगल सराए दीन दियाल हो गए इलाबाद परियाग हो गया बाकी दल नेस्त नाबूद हो गया एक संकल पोर मन में आता है इस सरकार में घोशना की थी हमारे प्राथिम्ता है राम मंदिर का निर्मान भारती जन्ता पार्टी का पालनपुर का धिवेशन जहां उन्होंने कहा गया था हम राम मंदिर का निर्मान करेंगे मैं कहना चाहता हूँ अगर किशी व्यक्ति से करजा लेना हो तो इसको छोड़ देना चाहिए छोड़ देना चाहिए तो हमने मोदी से करजा लेना है मोदी को चतावनी देना चाहते हैं जब तक तुम राम मंदिर नहीं बनाओगे तुम्हें दिल्ली से प्रधान मंत्री से हटने नहीं देंगे सहमतो मेरी बात से मोदी जी ने कहा मंदिर बनाएंगे हम भी कहते मंदिर बनाएंगे दोस्तो आसा करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेर करें हमारे वीडियो को भी लाइक करे और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करे और नोटिफिकेशन बटन दबाना ना भूले और अपनी राय भी हमारे कमेंट बॉक्स में दे धन्यवाद, जै हिन, जै भारत